कोरोना काल में एक बात पर बहुत जोर दी जा रही है और वो है Immune System. जी हाँ, बॉडी में Immune System का अच्छा होना जानलेवा coronavirus से लड़ने में अब तक मददगार साबित हुआ है। डॉक्टर आए दिन Immune System को मजबूत करने के लिए तरह तरह की सलाह दे रहे हैं। ऐसे में हमें जरूरत है अपने Immune System पर ध्यान देने की और उन आदतों या उन चीजों को छोड़ देने की जो हमारे Immune System को कमजोर करती हैं। क्या आप पर्याप्त नींद लेते हैं? आजकल के भाग दौड़ की जिंदगी में कई लोग अपनी नींद से ही समझौता कर लेते हैं और आलम तो ये हो जाता है कि वो 6 से 8 घंटे की पर्याप्त नींद तक नहीं ले पाते। इससे उनके Immune System पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। ये बात कई शोधों में सामने आ चुकी है कि पर्याप्त नींद नहीं लेने से कई तरीके की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं। पर्याप्त नींद न लेने से Immune System पर भी फर्क पड़ता है। क्या आप किसी भी चीज को लेकर बहुत ज्यादा तनाव लेते हैं? कई लोगों को हर बात पर तनाव लेने की आदत पड़ जाती है, या यूं कह लें कि कई लोगों को तनाव ज्यादा होता ही है। एक अध्ययन के मुताबिक अधिक तनाव लेने वाले लोगों में सर्दी जुकाम की समस्या जल्दी और ज्यादा होती है। इसके कारण होते हैं कॉर्टिसोल हार्मोन, जो सीधे हमारे श्वेत रक्त कोशिकाओं को नष्ट कर देते हैं और हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम कर देते हैं। ऐसे में लोगों को ये सलाह दी जाती है कि वे जल्द से जल्द अपनी इस आदत की पहचान करें, क्योंकि इससे उनकी Immune System तेजी से कम होती जाती है। पूरी दुनिया से कट जाना। कोरोना को लेकर लोग अपने घरों में बंद रहने पर मजबूर हैं, लेकिन घरों में रहना और पूरी दुनिया से कट जाना दोनों अलग अलग बातें हैं। ऐसे में अपने परिवार वालों और मित्रों से संपर्क बनाए रखें। साथ ही साथ अपनी बालकनी या छत पर जाकर रोजाना 15 से 30 मिनट तक सूर्य की किरणें लें। आप ज़्यादा क्या खाना पसंद करते हैं? ऐसा हम सभी जानते हैं कि जंक फूड खाने से हमारे शरीर को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, मगर खराब खान पान हमारे Immune System को भी बुरी तरह प्रभावित करता है। बता दें कि पैकेट वाले इंस्टेंट फूड जैसे खाने के सामान में सोडियम अधिक होता है, जो हमारे Immune System को कमज़ोर करता है। क्या आपको भी है शराब और धूम्रपान की आदत? ज़्यादातर लोग शराब और धूम्रपान को नज़रअंदाज कर देते हैं। जैसे हम जानते हैं कि ज़्यादा शराब और धूम्रपान हमारे लीवर, फेफड़ों, पेट आदि को ख़राब तो करता ही है, साथ ही साथ ये तेज़ी से हमारे Immune System को भी कमज़ोर करता है, जिसका हमें पता तक नहीं चलता। क्या आप आलसी हैं? ऐसा कहा जाता है कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन आलस्य है। अगर आप शारीरिक सक्रियता कम रखते हैं तो इसका Immune System पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। शारीरिक काम या व्यायाम हमारे शरीर में एंटीबॉडी और श्वेत रक्त कोशिकाओं का उत्पादन बढ़ाता है, जिससे हमारा Immune System मजबूत होता है। ऐसी ही कुछ आदतों को छोड़कर आप अपने Immune System को बेहतर और मजबूत बना सकते हैं, ताकि आप कोरोना से सुरक्षित रहें और हमारा जीवन बेहतर बने।